स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे चैनल विहारी फनी फेमली में सात्यों अभी से कुछ दर पहले बीपीएसी के चेर्मेन अतुल परसाद जी का एक ट्वीट आया है मैं इस विडियो में उसी ट्वीट पर चर्चा करूँगा कि उस ट्वीट के माध्यम से उन्होंने क्या कहा है तो उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को दबा दे ताकि विडियो का नोटिफिकेशन आपको सब्सक्राइब प्राप्त हो जाए साथ क्यों आप देख रहे होंगे अपने डिस्प्ले पर BPSC के चेर्मेन मानिय अतुल परसाद जी का यह टूइट है जो की साम के 6 बज़े आया है उन्होंने लिखा है Yes, we are working on supplementary result in TRE 2.0 against the vacancies arising out of multiple results तो इस परकार से अतुल परसाद जी ने ओईसे अभ्यर्थियों के लिए राहत भरा खबर दिया है जो अभ्यर्थी कुछ नंबर से यानि एक नंबर से छूट गए है जिनका result नहीं हो पाया है उनको लेकर के यहाँ खबर आग चुका है वह सभी अभ्यर्थी काफी परसान थे कि पता नहीं इस बाद TRE 2.0 में supplementary result आएगा अथवा नहीं तो यहाँ बात अब असपश्ट हो गया है कि TRE 2.0 का supplementary result आएगा लेकिन कितने sit ओ पर आएगा इस बात को लेकर अभी संसर है हलाकि इस tweet में उन्होंने कहा है कि multiple results से जो sit खाली होंगे यानि cable उसी sit पर दिया जाएगा जो multiple results से sit खाली हुआ है उतने ही sit ओ पर supplementary result दिया जाएगा जबकि अभ्यर्थी यह उमीद लगाये हुए थे कि जितना भी sit रिक्त जाएगा उन सबों पर आएगा लेकिन आप देख चुके हैं पहले ही TRE1 में जितना sit रिक्त गया था multiple sit वालों का तो supplementary result आगया था 4700 के करीब जिसमें 2700 ही अभ्यर्थी मिल पाएं लेकिन और जितना sit रिक्त गया था वह अब TRE3 में add कर दिया गया है कल के आप news paper में देखे होंगे कि TRE3 को लेकर जो है तैयारिया शुरू कर दी गई है तो देखते हैं इस बार कितने sito पर supplementary result जाड़ी क्या जाएगा हलाकि इस मुद्य पर आपकी अपनी क्या राय है आप हमें comment section में बता सकते हैं इस वीडियो में इतना ही अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद आप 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 आप